हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सब? उम्मीद है आप सब ठीक होंगे। आज की वीडियो में मैं आपको केक बनाना बताऊंगी। ये केक बहुत ही आसानी से बन जाता है और बहुत ही टेस्टी बनता है। इस केक में हम कोई भी मार्केट की हानिकारक चीज़ का इस्तेमाल नहीं करेंगे, बिल्कुल साधारण चीज़ों से ही हम ये केक बना के तैयार करेंगे। और आप देख रहे हैं दिखने में कितना टेस्टी लग रहा है। तो आइए शुरू करते हैं। तो केक बनाने के लिए हमने सबसे पहले लेना है cooker. इसको हम सब्जी वाले cooker में बनाएंगे। वैसे केक ओवन में बनाया जाता है, लेकिन हम आपको साधारण तरीके से बता रहे हैं, तो इसलिए मैंने यहाँ पे सब्जी बनाने वाला cooker लिया है। उसमें मैंने एक रिंग रखी है, उसके ऊपर मैं एक प्लेट रख रही हूँ ताकि केक हमारा नीचे से जलेगा नहीं। अब इस cooker को हम 10 से 15 मिनट तक गर्म होने के लिए रख देंगे। तब तक हम अपने केक का बैटर तैयार करेंगे। तो यहाँ पे मैंने खाना खाने वाली चम्मच ली है जिससे हम खाना खाते हैं, इसी के माप से हम केक बनाएंगे। तो यहाँ पे मैं चार चम्मच पिसी हुई चीनी ले रही हूँ। ये मैंने मिक्सी में पीस के रख रखी है पहले से ही। तो यहाँ पे मैंने चार चम्मच चीनी ली है। अब इसी चम्मच से मैं दही लूँगी। तो देखिए यहाँ पे ये पतली दही है तो मैं पाँच चम्मच का इस्तेमाल करूँगी। अगर आपकी दही गाढ़ी है, एकदम थिकनेस वाली दही है, तो आप तीन या चार चम्मच भी ले सकते हैं। मैं यहाँ पे पाँच चम्मच ले रही हूँ। अब मैं दही और चीनी को अच्छे से फेंट लूँगी, यानी कि हम इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो यहाँ पे मैंने दही और चीनी को मिक्स कर लिया है। अब इसमें हम डालेंगे, यहाँ पे मैं बटर का इस्तेमाल कर रही हूँ। बटर मैंने थोड़ा सा गर्म करके रखा है। अगर आपके पास बटर नहीं है तो आप देसी घी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। यहाँ पे आपको तेल का इस्तेमाल नहीं करना है, क्योंकि हम इसमें कोई भी ऐसा फ्लेवर नहीं डालेंगे जिसमें, जिससे तेल की खुशबू ख़त्म हो जाएगी और उसकी खुशबू आने लगेगी। हम बिल्कुल साधारण तरीके से बना रहे हैं। तो यहाँ पे मैंने बटर का इस्तेमाल किया है, आप घी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो अब मैं इसको थोड़ी देर, थोड़ी देर ढक के रख दूंगी और इसी प्लेट पे मैं मैदा छान लूँगी। तो यहाँ पे इसी चम्मच की माप से मैं चार चम्मच मैदा ले रही हूँ। ये देखिए, ये मैंने चार चम्मच मैदा लिया है। और अब मैं इसमें डालूंगी एक चौथाई चम्मच बेकिंग सोडा। तो एक चौथाई चम्मच से भी आपको कम ही लेना है, क्योंकि ये थोड़ी बड़ी चम्मच है, तो आपको एक चौथाई से भी कम ही रखना है। और एक चौथाई से कम हम इसमें डालेंगे बेकिंग पाउडर, यानी कि बेकिंग सोडा और बेकिंग पाउडर। हम यही दो ही चीज़ का इस्तेमाल करेंगे इसमें, और कोई चीज़ हम इसमें नहीं डालेंगे। अब हम इसको इसी बैटर में मिक्स कर लेंगे।
और देखिए, अगर यहाँ पे आपको लगता है कि आपका बैटर थोड़ा सा टाइट है तो यहाँ पे आप थोड़ा गरम दूध डाल के इसको सॉफ्ट कर सकते हैं, लेकिन ये ठीक ठाक है। अब मैं इसमें कुछ भी नहीं डालूँगी। अगर आपको थोड़ा टाइट लगता है तो आप थोड़ा सा दूध डाल के इसको सॉफ्ट कर सकते हैं। अब इसके बाद देखिए, मैं एक ये कटोरी ले रही हूँ। ये तो इसमें मैंने टूटी फ्रूटी और किशमिश डाली है। इसमें थोड़ा सा मैदा डाल के और इसको मिक्स करके अब मैं इनको भी इसमें डाल दूँगी। आप चाहे तो यहाँ पे कोई भी ड्राई फ्रूट का इस्तेमाल कर सकते हैं, जैसे काजू, बादाम, वो भी आप इसमें डाल सकते हैं। इसके बाद में मैंने यहाँ पे एक ये कटोरी ली है। ये जो बच्चों के लिए हम टिफ़िन रखते हैं ना स्कूल के लिए, ये वही कटोरी है। थोड़ी सी बड़ा साइज़ है इसका। तो इस कटोरी में मैं केक बनाऊँगी। यहाँ पे मैंने टिफ़िन वाली कटोरी ली है और इसमें हमने चारों तरफ घी अच्छे से लगा देना है। इसमें आप घी की जगह तेल का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। और थोड़ा सा हम इसमें सूखा मैदा डालेंगे और चारों तरफ मैदा को इस तरह से इसमें घुमा देंगे और फिर बाकी जो एक्स्ट्रा रहेगा इसको हम निकाल लेंगे। तो ये कटोरी हमारी रेडी है। अब हम इसमें इस बैटर को डाल देंगे। इस मैदा को लगाने से हमारा जो केक है नीचे से जलेगा नहीं और कटोरी में नहीं चिपकेगा, इसलिए हमने इसमें थोड़ा सा घी लगा के और इसमें सूखा मैदा लगाया है। अब यहाँ पे हमने कटोरी को आधा ही रखना है, फुल नहीं भरना है ऊपर तक, ये क्योंकि हमारा केक फूलेगा पकेगा जब, तो इसलिए आधा कटोरी हमको ये बैटर इसमें डाल देना है। अब इसके ऊपर ऊपर से मैं टूटी फ्रूटी डाल दी मैंने और किशमिश डाल दी है। तो यहाँ पे cooker हमारा एकदम गर्म हो चुका है, आप देख सकते हैं इसमें से भाप आ रही है। अब ये बहुत ही ज़्यादा गर्म है तो सावधानी से आपको इसमें ये कटोरी रख देनी है। यहाँ पे हम संडासी की मदद से ये कटोरी रख रहे हैं, आप कोई कपड़े की मदद से भी रख सकते हैं। अब मैंने ये कटोरी इसमें रख दी है। अब यहाँ पे हम ढक्कन लगाएंगे तो इसकी हमने रिंग और सीटी को निकाल दिया है। अब ढक्कन को लगा के हम कम से कम इसको 20 से 25 मिनट मीडियम गैस पर पकाएंगे। तो यहाँ पे मैंने 30 मिनट के बाद खोला है। तो यहाँ पे देख सकते हैं केक हमारा एकदम पक चुका है, कितना अच्छा इसमें कलर आया है। अब हम एक चाकू की मदद से इसको चेक कर लेंगे एक बार। तो यहाँ पे बिल्कुल चाकू में नहीं चिपका है। अगर आपको लगता है कि केक थोड़ा सा कच्चा है तो वापस ढक्कन लगा के दो पाँच मिनट तक पका सकते हैं। यहाँ पे मैंने ये निकाल लिया है, आप देख सकते हैं कटोरी में बिल्कुल भी नहीं चिपका है साइड से। इसको चाकू वगैरह से काटने की ज़रूरत नहीं है साइड से, हम इसको वैसे ही निकाल लेंगे क्योंकि बिल्कुल भी ये नहीं चिपका है। अब हम इसको इस प्लेट में निकालेंगे।
तो ये देखिए, और ये हमारा कितना बढ़िया सा केक बनके तैयार हो गया है। आप देख सकते हैं कटोरी हमारी बिल्कुल भी नहीं जली है और केक भी नहीं जला है। ये उल्टी साइड आप इस साइड से भी रख सकते हैं और ये हमारे केक की सीधी साइड है। बिल्कुल हमने सिंपल तरीके से आपको ये बनाना बताया है। कोई भी हमने हानिकारक चीज़ का इसमें इस्तेमाल नहीं किया है। बिल्कुल हमने ये सेफ़ चीज़ों से बनाया है और इसमें हमने घर की चीज़ें इस्तेमाल की हैं और आप देख सकते हैं कितना सॉफ्ट है और बहुत ही टेस्टी है। अब मैं आपको ये काट के भी दिखा दूँ तो यहाँ पे आप देख सकते हैं, ये देखिए बहुत ही सॉफ्ट है। चाकू की हम इस पे काटने के लिए चाकू लगा रहे हैं तो भी ये नीचे दब रहा है। एकदम सॉफ्ट केक बन के तैयार हो गया है। आप इस तरीके से केक घर पे बना के और इन्जॉय कर सकते हैं। और यहाँ पे आप ये रेसिपी एक बार ज़रूर ट्राई करें। अगर आपको ये रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर करना ना भूलें। और अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.